द। यहां करो में बहले उंग्लियां गरम थी अब तो पुरा हाथी गर्म हो दो कि रहे है घी कि दॉस्टर और न कोई ठीक हो और भयाई उठयषा और रहा है आपको करके धपड का बद्ला लेना है पथा ना हाँ चिंदी के ऊसे किक मारी थी ना आज उसे लंगडी मारूंगा जाज़ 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 उखी तुखुशी कि गई आँढ दीदी दीदे नहीं कैसे भाईयो उठिने में हेल्पी नहीं कर सकते हैं क्योंकि मेरा गरम क्योंकि मेरा धरम धरम से बंदे हो है ना मम्मी नहीं कहा था कि एंचान को गिर के खुदे उठ जाना चाहिए लेकिन आपको गिरा है किसने पता नहीं अच्छा तो इनकी बत्माशी है यह आप इनको पता चलेगा कि बत्माशी में मैं कोल्ड मेडलिस्ट हूँ ठीडी जेरे पैक में आग लगी है उपके भी अँआ हमें कोई वच्छा हो आँआँआँआँआँआँआँपस आपको इस्टूरें ना पूछ लेए तीचर साइन्स टीचर मैं मिली समय बच जाओ मैंच टीचर प्ली समय आप बुजा दीजी अरे अरे पते चिंता मत करो सब ठीक हो जाएगा अचा घूमो मैं अब जाके थंडग मिली आपके हाथ में इस ही है क्या विवान भाया अब तो विवान की AC की तेसी होगी क्या होँ पानी परी हमें यहां क्यों बलाया च्वाला परी तुमने जो विवान को अगनी शक्ती दी है उसका वो गलत इस्तिमाल कर रहा है अगनी शक्ती? पर मैंने तो कोई अगनी शक्ती नहीं दिया इसे हाँ क्या? तुमने विवान को कोई अगनी शक्ती नहीं दी तो फिर इसने चिंटी और चिंटी के कपड़े और अगनी शक्ती नहीं क्या? विवान क्या चुक्त करें? वो बात ही है अगनी शक्ती परी कि मैंने बुत्ती पाश चादू का गलत इस्तिमाल कर दिया उसी की सादा मिल रहे है मेरे दोनों के दोना आग के फट्टी बन चुके है हाँ किधर हाँ तुभारे शरीर तो आपकी तरह करब हो चुका है मुझे भी अंदर जैसे ही लग रहे है जैसे मैं तवे भी फ्राय हो रहा हूँ प्लीज मुझे जल से चल बार्टर के बास ने चलो थाकि मैं उनको स्वारी बोलकी प्लीज क्या हुआ स्वारी बोले से काम नहीं चलीगा तो मैं कान बगर कर रोटक भाटक भी कर रूँगा और अगर पार्टर के फिर भी माफ नहीं किया तो मैं मुर्गा भी बाल जाओंगा और बान भी दे दूँगा कुक्ला कुक ऐसे प्लीज विवान के माथे पर ये अजीव सा सूरत जैसा निशान कहां से आया पता नहीं मस्ती परी लेकिन मुझे भी कुछ कड़बट लगती है मुझे फॉरंग जाकर बालवीर और शौरिय को इस निशान के बारे में बताना होगा विवान के माथे पर सूरिय का निशान? हाँ और विवान का शरीर भी एकदम तेजी से गरम होते जा रहा है उसे लगता है कि उसे बुद्धिपाश जदू का गलत इस्तिमाल कर दिया लेकिन मुझे लग रहा है कि बात कुछ औरी है शौरिय कहीं ये तिमनासा की चाल तो नहीं नहीं बालवेर तिमनासा जो परमस्त्र बना रही है उसकी शक्ती सूरत से नहीं आ रही तो फिर कौन कर रहा है ये सब और विवान के माथे पर सूरिय का निशान क्यों है मैं पता लगाने की कोशिश करता हूं बालवेर तब तक तुम पृत्वी पर जाकर देखो वहां पुरी शक्तियों की कोई हल चल तो नहीं हो रही है ठीक है शॉरिय देख रहे हैं आप लोग ये देखे और ये देखे ये क्या है आप लोग जानते हैं ये ये तो जलिएए बैक जे ये कोई ऐसे वैसे बैक नहीं थे इटली से मंगाय हुए हंडेड डॉलर के bैक थे सौ डॉलर लेकिन इटली में तो आट लेकर चलते ना आज बात को घुमाईए नहीं, असर समस्या पर ध्यान दीजिए विवान इसकूल में माचिस लेकर के आता है आज बैक जलाए हैं, कल को कुछ और जलाएगा तो क्या? विवान, सच बताओ तुम स्कूल में माचिस लेकर आए थे? नहीं, मैं माचिस लेकर नहीं आए था आप चाहिए तो मैच्स टीचर से भूछ लीजी ना टीचर से क्या पुछ वा रहे हो? ये लोग विद्या पर हाथ रखके कसम खाओ कि तुम स्कूल में माचिस लेकर के नहीं आये थे माचिस तो नहीं लाया था लेकिन बुक पर हाथ रखक, वो आप लग जाएगी क्या सोच रहे हो? रखो हाथ, खाओ कसम नहीं, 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 प्लीज देख लिए आप लोगों ने इसी ने बैग जलाया है मेरे बच्चों का इटली वाला बैग मैं चाहता हूँ कि इसे आज के आजी स्कूल से सस्पेंट किया जाए ने, ने, मिश्रा अंकर ब्लीज बजी सस्पेंट मत करवेए, प्लीज एक मिनेट, एक मिनेट, एक मिनेट देखे, मिश्रा जी, चिंदा मत कीजिए आपके बच्चों के लिए इंपोर्टेड नए बैक्स और स्कूल के नए कपड़े ये लेजिए तो आप नुक्सान की भरपाई हो गई अब विवान को आप सस्पेंड मत कराएगे हां हां मिश्टा जी विवान आपी के तो पर्डोस का लड़का है ना उसे माफ कर दीजिए प्लीज प्लीज देव ये तो हुई इसकी बरपाई मगर जो विवान ने गलती की है उसकी सजा तो इसे मिलनी ही चाहिए हां मिलेगी जरूर मिलेगी स्कूल के 20 चकर दोड़का लगाने पड़ेंगे ठीक है पूरे 20 चकर लगवाएगा इससे बस पार्टनर अब और नहीं होगा विवान एक्टिंग मत करो सेफी की राण तो पखवाया तुमसे और वो भी सिब लोगों को दिखाने के लिए हारे आक्टी ही नहीं कर रहा हूँ और अब तो लोग भी चले गया है ना प्लीज माफ करना मझे पहले तो उसे बाद चल रहे थे अब तो बुरी की बुरी बॉरी जल रही है मेरी हाँ हाँ थैंक यू बानी बरी बाटर अब तो बुद्धी बाश जादू का ख़त इस्तवाल करने की सजब पूरी दराजे माफ कर दो रहा प्लीज हाँ भीवाण क्या तुम बिष्टे दो ते मिनों में किसी से मिले थी या फिर पिसी में तो मुझ खिलाया हो पिलाया हो यह कोई साधान जल नहीं है बच्चा इसके अजर से तुम प्रिट्वी पे सूरज की तरह चमकोगे हलो अब तिराजचा हाँ अलाख निरंजन वो तीन साधू मिले थी मुझे उन्जे बज में आशिरवाद लिया था वो एक कमंडल में हाट डालकर कहीं वो तीन साधू काहीं लोग से तो नहीं आये थे हो सकता है पानी परी लेकिन हमें विवान को पता नहीं चलने देना चाहिए वरना वो परिक्षान हो जाएगा क्या हुआ पाटनर साधूर के नाम सुनके आप लोग चन्नाटे में क्यों चले गए क्या करती है उन्जा दोने मेरे साथ कुछ नहीं हुआ विवान उन्होंने अगर तुमारे साथ कुछ भी किया होगा तो चिंदा मत करो मैं हो ना तो ठीक कर दो ना मुझे ब्लीज गर्मी के मारे गला सूक रहा है मेरा हाँ यहाँ पर नहीं विवान हमें तुमारे घर पर जाना होगा पानी परी मैं विवान को लेकर घर जा रहा हूँ तब तक आप यहाँ से विवान क्या हाँ देके लिव लेकर घर पर आईए ठीके दे अराजा अब क्या ढूंड रहे हो इसमें इस एक आख वाली दुर्मिन से ज्यादा ताख जाख अब किजिये वर्ना आख खराब हो जाएगे आपकी और सब लोग आपको बहार काना भैमार बोलने लगेंगे अइसा मैं नहीं लोग बोलने लगेंगे प्रिट्री पर सूरज की स्थिती देख रहाथ हमें विवान के शेहर में तो पैर का समय खत्म हो चुका है दीरे दीरे सूरज नीचे आये हैं और जैसे ही सूरियास थेगा विवान के साथ साथ ये पृत्वी एक फॉले धमाके में फट जाएगी एक ऐसी ऐसी छोटी सी दुर्बिन मुझे भी दीज़ना पहरा जा ताकि मैं बाल्यों पल्यों को रोता हुआ देख रहू जब आपकी धबाके दार चाल काम्याब हो जाएगी पार्डर बहुत करमी लग रही है यार कुछ करूँ ना प्लीज परियो हमें अपनी शक्तियों का इस्तमाल एक साथ विवान पर करना होगा परियो हमें परियो हमें आपकी बेल्टर ने एक साथ आकत लगाई है आप तक तो मेरा इलाज हो गया होगा ट्राय करता हूँ पार्टनर वीराज को आर्मी गिरम हो गया परियो यह कोई छोटी मोटी मुसिबत नहीं है मुझे शौरिय से सलाह नेनी पड़ेगी हेलो बांडल मुझे ट्रीट्मेंट की मत्री साइला ट्रीट्मेंट की मिल ली है कोई टेंशन वाली बात तो नहीं है न फिकर मत करो विवान किसी भी इलाज का असर होने में थोड़ा समय तो लगता है इंतजार करो टाइम लगेगा कोई बात नहीं विवान तुम घर जा सकते हो लेकिन घर जाकर किसी भी चीज को छुना मत क्योंगए, मटर पानि बणी तब तक अब मेरे साइँ चली है न जब तक बाट्टन के जट्व का असर नहीं हो जाता तब तक मेरे साइँ चलकर मेरे हाथों पर ठंड़ा पानी चल लगते रहना प्रीज, चलो बरियो मैं शौर्यो शे मिलकर पता लगा था या खिर विवान पर किस ने कौन सा जादू किया है। तब तक आप विवान का ख्याल डखिये। मैं जल्दी ही आनका। विवान के शरीर की गर्मी सूरज के चड़ने के साथ साथ बढ़ रही है। इसका मतलब किसी ने उसके शरीर में सूरज का अंश डाल दिया है। लेकिन किसने। ये काम तिमनासा का हो नहीं सकता। क्योंकि वो परमस्त तयार करने में व्यस्त है। लेकिन ये जरूर काल लोग के किसी दूसरे प्रानी का किया हुआ काम है। शौरी, दर्ती लोग पर पानी परी। विवान पर थेंडे पानी की बहचार तो कर रही है। लेकिन उससे विवान को ज़्यादा देर तक आराम नहीं मिल सकता। उसे पूरी दरह से ठीक कैसे किया जा सकता है। इसका जवाब तो तुम्हें काल लोग में ही मिलेगा पान्वीर। ठीक है शौरी। अब तो मैं इसका हर्ड ढूंटकर ही लाटूगा। तो यह है परमस्त। बहरानी। नंगी उंगल की कसम एक पात कहूं। मुझना उस बहामार की चाल पर बिलकुल वो नहीं है। भरोसा उसका तो वही हाल है। चोटा मूँ और बड़ी बात। भरोसा है। भहमार की चाल काम्याब हो ना हो जब दाली। लेकिन तिमनासा का ये वार खाली नहीं जाएगा। आज पित्वी पर जैसे ही सूरे ग्रहन लगेगा। मैं वीर लोग के चिठड़े उड़ा दूंगी। पानवेर। लेकिन नहीं हो रहा ना। मुझे भी नहीं हो रहा है कि बहराजा इतने छुपे रुस्तम निकलेंगे। लेकिन एक ही चाल में शेय और मात देने वाले हैं तुमका। क्या करने वाले हो तुम विवान के साथ। सूरज दूबने दो, फता चल जाएगा। भाई मार सिधा सिधा बता दे वरनाप। मैं मैं बहुत दर गया। मैं तर थर काप रहू हूँ तुमारी धंकी से। लेकिन अब जो मैं तुम्हें बताने वाला हूँ, वो कोई धंकी नहीं है। लेकिन फिर भी तुम थर-थर कापोगे। बताये ना मराजा क्या आप भी। सूरज में कितनी गर्मी है जानते हो बालवी। मैंने सूरज का एक अंश विवान के शरीर में डाल दिया है। और शाम को जैसे ही सूरज धलेगा। विवान का शरीर भटेगा। और भाप बनके उड़ जाएगा। और शिर्प यही नहीं। प्रिस्य में भाप बनकर उड़ जाएगी। भाप ने भाप? भाप ने भाप? भाप ने भाप! और यहीँड़ जाएगी। विवान को तुम नहीं बचा पाओगे बाल भी। विवान को तुम नहीं बचा पाओगे बाल भी। लेकिन तुम अपनी तृथ्वी को ज़़ूर बचा सकते हो। अगर तुम विवान को खुद अपने हातों से मारो। सूरज धलने से पहले। या सोच लो पारविर। जो भी सोचना है जल्दी सोच लो। सूरज डुपने वाला है। और सूरज डुपने के पाद भेरानी के परामस्त्र से वीर लोग भी उपड़ जाएगा। तुम ये, वो भी तो हूने से रोकना है नौ। कैसा किया पराजा। एलो, ये कैसे तरम सकट में डाल दिया है इनलोंने मुझे। एक तरफ वीर लोग हैं और दुसरे तरफ विवान और पिठ्वी। ये, इन सब को एक साथ इतना है कम समय में कैसे बचा हूंगा। ताइम दगीगा। लेकिल ममे ने तो पांच बचे तरफ और दी कुकार। अगर तुरे एक राजे पेले वापन नहीं लोटूगा। तो मम्मी का गुस्ता दिलना पड़ेगा। क्या हुआ। क्या हुआ। गड़ी जुनोती आई तो पीड़ दगा कर भाग रहे हो। अरे भागेगा ने तो क्या करेगा विचारा। आपने इसे धोर में डाल दिया उसे कि मती ब्रश्ठ हो गई इसकी। लंटू की तरह चक्रम हो गया इसका दिमाग। क्या हुआ। तुम सिर्फ नाम के बाल वीर हो या थोड़ी बहुत वीरता भी है तुमारे अंदर। बोलो इसे बचाओगे। विवान को या अपनी प्रिथ्वी को या ऐसे ही पीड दिखा कर भाग जाओगे। प्रिट दिखा कर भागने वालो में से नहीं हूँ मैं। मैंने फेसला कर लिया है। अगर प्रिथ्वी को बचाने के लिए मुझे विवान को मारना पड़े। तो मैं तयार। अजिथे गाए। मैंने भोत पर ऺविर अजिए तोड़ी देर पारे आप जीत लेकिन आप जीत रेहें तेफिर। ऑई से ही कियरा है तुमने मुझे हर तरफ से मजबूर कर दिया ह। लेकिन विवान को मारने में एक समस्या है क्या जी समस्या? नबालवीर, मेरे शक्तिया के अवल बुराई का नाश्च कर सकती है विर लोग का कोई भी हत्यार विवान को नहीं मार सकता तसले तो में मुझे काल लोग का हत्यार देना होगा अरजा, आन जाहिए ना एल जाएगा हत्यार लेकिन वो हत्यार इत्ता ताकतवर होना चाहिए जैसे मैं काल कॉम ग्रह से चलाओगा तो वो परिथवी तक पहुंच जाए काल कॉम ग्रह? वो तो बहुत दूर है, वहां से तुम क्यों हमला करोगे क्योंकि अगर मैं परिथवी पर जाओंगा तो परियो को मुझ पर संदेह हो सकता है और शोर ये मेरी उर्जा से पता लगा सकते है कि मैं क्या करने वाला हूँ और वैसे भी विवान को मारने के बाद मेरी शक्तिया छीन ली जाएगी मुझे विर लोग से निकाल दिया जाएगा तब कम से कम काल कुम ग्रह में रहकर मैं पश्चात आप तो कर पाऊँगा राजा क्या सुच रहे हो कर लीजे, कर लीजे, मान लीजे मान जाएग वार तो होगा पर विवान पर नहीं काल लोग पर